हेलो बच्चों, नमस्ते, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल में। तो देखिए बच्चों, हम लोगों ने सेकंड चैप्टर यानी कि स्टैटिस्टिकल टेक्निक को स्टार्ट किया है, जिसमें जो हमारा फर्स्ट टॉपिक था Karl Pearson's coefficient of correlation, इसको हमने बहुत ही अच्छे तरीके से स्टडी कर लिया है, ठीक है। और अभी हम लोग हमारा नेक्स्ट टॉपिक देखेंगे जो क्या है बच्चों, spearman's rank correlation, जिसको हम लोग डिनोट करते हैं कैपिटल आर से, ठीक है। तो यहाँ पर देखो बच्चों, सबसे पहले हम लोग क्या समझेंगे, ये जो स्मॉल आर और ये जो कैपिटल आर है ना, इन दोनों के बीच में रिलेशन क्या होता है, पहले हम इसको अच्छे से समझ लेते हैं, फिर आपके जो क्वेश्चंस हैं ये कैपिटल आर वाले उनको हम लोग सॉल्व करेंगे, ठीक है बच्चों। तो चलिए देखते हैं रिलेशनशिप बिटवीन कैपिटल आर मतलब क्या है, spearman's rank correlation, और स्मॉल आर मतलब क्या होता है, Karl Pearson's coefficient of correlation, ठीक है। तो देखो इन दोनों में रिलेशन क्या होता है, पहली बात तो यहाँ पे हम लोग किसकी बात करेंगे, लिमिट्स की, ठीक है। जैसे हमने देखा था ना कि ये जो स्मॉल आर होता है इसकी लिमिट क्या होती है बच्चों, यानी कि जो इसका आंसर आता है वो किसकी किसके बीच में रहता है। यस एवरीवन, देखा था ना हमने, यस, ये इसका आंसर जो आता है ना वो माइनस वन और प्लस प्लस वन के बीच में ही आता है, ठीक है। तो जैसे इसका आंसर इन दोनों के बीच में आता है, वैसे ही ये जो कैपिटल आर है ना, इसका भी आंसर माइनस वन और प्लस वन के बीच में ही आता है, ठीक है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि दोनों का आंसर सेम टू सेम होगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, है ना। नहीं तो आप सोचो कि ये इसके बीच में आता है, यानी कि मतलब दोनों दोनों का तो लिमिट सेम है, मतलब आर का जो वैल्यू होगा वही कैपिटल आर का भी होगा, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। एक कंडीशन पे इन दोनों का वैल्यू सेम हो सकता है, कब हो सकता है, देखो मैंने उसी से रिलेटेड यहाँ पे एग्जाम्पल लिया है, हमेशा तो सेम नहीं रहेगा, लेकिन कब सेम हो सकता है, जब जैसे कि यहाँ पे देखो ये सारे एक्स के वैल्यूज हैं, ये सारे वाई के वैल्यूज हैं, ठीक है। तो इनको या तो असेंडिंग ऑर्डर में या फिर डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करने पर अगर दो ऑब्जर्वेशंस के बीच का जो डिफरेंस है ना, अगर वो कांस्टेंट रहता है हर जगह, ठीक है, तो इस कंडीशन में क्या होगा, जो आपको आर मिलेगा वही आपको कैपिटल आर भी मिलेगा, ठीक है। कुछ मेरी बातें आपको समझ में आई, नहीं समझ में आई, कोई बात नहीं। देखो जैसे यहाँ पे ये एक्स के रिलेटेड सारे ऑब्जर्वेशंस दिए गए ना, तो इन्हें आप असेंडिंग या फिर डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करो। तो चलो हम लोग असेंडिंग ऑर्डर में इसको अरेंज करते हैं। तो असेंडिंग ऑर्डर मतलब क्या होता है, बढ़ते हुए क्रम में। तो देखो सबसे छोटा नंबर यहाँ पे कौन सा है, ट्वेल्व है ना, तो यहाँ पे लीजिए हमने ट्वेल्व लिख दिया, ठीक है। उससे बड़ा कौन है, सेवनटीन, ये लीजिए सेवनटीन लिख दिया। फिर उससे बड़ा क्या है, सेवनटीन से बड़ा, हाँ ट्वेंटी टू, तो ये लीजिए हमने ट्वेंटी टू लिख दिया। और ट्वेंटी टू से बड़ा क्या है, ट्वेंटी सेवन, ये भी लिख दिया। फिर लास्ट में आएगा थर्टी टू, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो ऑब्जर्वेशंस दिए गए ना, इन्हें अगर आप ध्यान से देखेंगे तो इनके बीच का जो डिफरेंस है ना वो हर जगह सेम है। देखो तो सही, देखो 12 से 17 तक जाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, 12 में 5 जोड़ना पड़ेगा, है ना। तो यहाँ पर डिफरेंस कितने का है, 5 का है। चलो इधर देखो, 17 से 22 तक जाने के लिए जी हाँ 5 इसमें जोड़ना पड़ेगा, तो यहाँ पे भी डिफरेंस कितने का है, 5 का ही है। इधर जरा देख लीजिए, यहाँ पे भी 5 का ही डिफरेंस है स्टूडेंट्स, और यहाँ पर भी 5 का ही डिफरेंस है। मतलब यहाँ पे देखो हर जगह जो डिफरेंस है ना वो क्या है, कांस्टेंट है, हर जगह 5 आया, ठीक है। वैसे ही y का भी आप लोग चेक कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे सबसे छोटा नंबर कौन सा है बताइए, 113, ये लीजिए जी हमने लिख दिया। उससे बड़ा क्या है, 113 से बड़ा 115, ये भी हमने लिख दिया। फिर उसके बाद 117, ये देखो, आफ्टर दैट 119, और फिर यहाँ पर क्या है बच्चों 121, ठीक है। यही सारे नंबर्स है ना। तो यहाँ पे भी जरा आप लोग डिफरेंस चेक कर लीजिए, क्या ये कांस्टेंट है। अगर कांस्टेंट रहा तो फिर आर एंड कैपिटल आर हमको सेम टू सेम मिलेंगे, यानी इसका आंसर जो होगा वही इसका भी आंसर होगा, ठीक है। तो चलो देख लेते हैं, इन मतलब यहाँ से यहाँ तक जाने के लिए 2 जोड़ना पड़ेगा, है ना। 113 से 115 पे जाने के लिए 2 जोड़ोगे तभी तो पहुँच पाओगे ना, वैसे ही थोड़ा ना पहुँच पाओगे। फिर इसमें कितना जोड़ना पड़ेगा, जी हाँ बिल्कुल 2 जोड़ना पड़ेगा। अच्छा यहाँ पे बता दो 2 और यहाँ पर भी 2। तो देखो यहाँ पे जो डिफरेंस है बच्चों ऑब्जर्वेशंस के बीच का वो क्या है, कांस्टेंट है ना हर जगह, है कि नहीं, है ना। तो यहाँ पे देखो x में भी हमको कांस्टेंट ही मिला डिफरेंस, और यहाँ पर भी हमें कांस्टेंट ही मिला, ठीक है। यानी कहने का मतलब क्या है कि हमें इन दोनों का आंसर सेम मिलेगा। चलो एक बार हम लोग इसको चेक करते हैं। देखो मैंने यहाँ पे फॉर्मूला भी लिखा है। देखो बच्चों ये होता है आपका फॉर्मूला रैंक कोरिलेशन का, one minus six summation of D, D का स्क्वायर, और फिर नीचे आता है एन क्यूब माइनस एन, ठीक है। ये क्या है मैं आपको बताऊंगी, चिंता ना करना, ठीक है। डी फॉर क्या होता है, डिफरेंस, तो वो डिफरेंस है, ठीक है। अभी आपको पता चल जाएगा, बता रही हूँ, रुको आराम आराम से करने दो, ठीक है। कंसेप्ट समझ गए ना, बस एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन आने दो आप फटाक से कर सकते हैं। तो देखिए अगर हमें आर निकालना है तो हमें किसकी किसकी जरूरत पड़ती है, आप जानते ही हैं, एक्स स्क्वायर चाहिए होगा, ये स्मॉल एक्स है, हाँ ध्यान रखना। फिर ये एक्स इंटू वाई चाहिए होगा और फिर ये वाई स्क्वायर चाहिए होगा। तो चलिए फाइंड करते हैं। पहले हमें क्या करना होगा, ऐसे किया करते थे ना, एक्स माइनस एक्स बार हम निकालेंगे, जिसको हम लोग स्मॉल एक्स से डिनोट करते थे, ठीक है। फिर यहाँ पे एक्स का स्क्वायर कर देंगे और यहाँ पर y माइनस वाई बार यानी कि स्मॉल वाई, ठीक है। फिर यहाँ पे आ जाएगा y का स्क्वायर, ठीक है। और इधर क्या आएगा बच्चों, x इंटू वाई, समझे। चलो पहले इतना करते हैं, फिर बाद में इसके लिए क्या करना है मैं आपको बताऊंगी, पहले हम लोग इतना कर लेते हैं, ठीक है। तो देखिएगा x माइनस एक्स बार, तो इसके लिए हमें x बार पहले निकालना पड़ेगा और x बार के लिए इसका टोटल करना पड़ेगा। चलिए फटाक से कर लेते हैं। तो देखो कितना आएगा, seven seven fourteen, fourteen two sixteen, sixteen two eighteen, eighteen plus two twenty का जीरो टू आ गया, एक दो, दो दो चार, दो छः, छः तीन नौ, नौ दो ग्यारह, यानी कि एक सौ दस, ठीक है। और फिर इसका भी टोटल कर लेते हैं, तो कैसे किया जाए, रुकिए, पाँच एक छः, छः छः बारह एक तेरह, तेरह तीन कितना होता है? तेरह, सोलह, सोलह और नौ पच्चीस, राइट। पच्चीस का पाँच, इधर दो आ गया, फिर एक दो तीन चार, चार दो छः, छः दो आठ, ठीक, एक दो तीन चार पाँच, ये लीजिए यहाँ पे पाँच आ गया, ठीक है। तो अब हमें यहाँ पे क्या करना होगा, एक्स बार निकालना होगा। तो चलो इधर ही एक्स बार निकाल लेते हैं। देखो एक्स बार के लिए मैंने आपको फॉर्मूला क्या बताया था, summation of x upon n. तो समेशन ऑफ एक्स कितना आया है 110 और एन कितना है, काउंट करो कितने नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन है, एक दो तीन चार और ये रहा आपका पाँच, ठीक है। चलो अब इसको सिंप्लीफाई करो तो कितना आएगा, फाइव टू ज़ा टेन, फाइव टू ज़ा टेन, यानी कि एक्स बार के जगह पे क्या आ गया बच्चों, ट्वेंटी टू, ठीक है। क्लियर हुआ आप लोगों को। चलिए अभी जैसे हमने एक्स बार निकाला वैसे ही वाई बार भी हम कैलकुलेट करेंगे। तो देखो समेशन ऑफ वाई कितना है, 585, तो ये लीजिए हमने इधर 585 लिख दिया, जिसे हम डिवाइड करने वाले फाइव से, है ना। तो फाइव वन ज़ा फाइव, फिर फाइव वन ज़ा फाइव, इसमें से कितना बचेगा, तो तीन बचेगा, ठीक है। तो फाइव सेवन से क्या हो जाएगा, थर्टी फाइव, यानी कि वाई बार हमें कितना मिला 117, so write down here 117, ठीक है। इतनी बातें आपको क्लियर है। अभी हमें क्या करना होगा, एक एक करके अभी हम माइनस करते जाएँगे जिससे हमें एक्स मिलेगा। चलो जी करते हैं, बारह में से बाईस गया तो कितना आएगा, माइनस टेन आएगा, ठीक है ना। फिर सत्रह में से बाईस को माइनस करो, सत्रह में से बाईस, रुको मैं डायरेक्टली ना कैलसी से ही कर देती हूँ, वैसे तो आपको एग्जाम में कैलसी अलाउड ही रहता है, है ना, रहता है कि नहीं। माइनस पाँच, ठीक है। आप भी चाहो तो वीडियो को रोक करके आराम से कैलकुलेशन कर लो, ठीक है। यहाँ पे तो ज़ीरो आ जाएगा, फिर सत्ताईस माइनस बाईस, इधर पाँच आ जाएगा, बत्तीस और बाईस यानी कि दस, ठीक, ये हो गया। अभी हमें क्या करना होगा, ये x का स्क्वायर करना होगा। तो x का स्क्वायर यानी कि देखो माइनस टेन का स्क्वायर हंड्रेड, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, जीरो का स्क्वायर जीरो, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, यहाँ पे आ गया जी हंड्रेड, ओके। ये देख लेते हैं y माइनस एक सौ सत्रह, तो एक सौ तेरह में से एक सौ सत्रह माइनस करेंगे तो माइनस चार आएगा, एक सौ उन्नीस माइनस सत्रह यानी कि दो आ जाएगा, वो भी प्लस में। एक सौ सत्रह, एक सौ सत्रह माइनस एक सौ सत्रह zero, one hundred fifteen minus this, so यहाँ पे आएगा टू, ठीक, ये आएगा ना, और ये माइनस में आएगा, ठीक। एक सौ इक्कीस माइनस एक सौ सत्रह, अठारह उन्नीस बीस इक्कीस यानी कि चार, ओके। अभी हमें इसका स्क्वायर करना होगा तो माइनस फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, टू का स्क्वायर फोर, जीरो का स्क्वायर जीरो, टू का स्क्वायर फोर और फोर फोर से सिक्सटीन, अब इन दोनों का मल्टीप्लाई करना है, है ना, तो किसका किसका मल्टीप्लाई करना है आप लोगों को, इसका और इसका। माइनस टेन इंटू फोर यहाँ पे आ जाएगा plus forty, minus five into four यहाँ पे आएगा माइनस ट्वेंटी, फिर zero into zero zero, five into four यहाँ पे आ जाएगा ट्वेंटी और टेन, हाँ सही है ना, एक मिनट मैंने कुछ गड़बड़ कर दी, मल्टीप्लाई करना था किसी और में और मैं कर रही हूँ किसी और में, देखो इसमें कर रही ना, ऐसे नहीं होगा, हमें इन दोनों का मल्टीप्लाई करना है, मैंने इसमें किया था। ओके टेन इंटू फोर ये आ गया, five into two, five two ज़ा टेन, ठीक, ज़ीरो इंटू ज़ीरो ये पाँच है, ज़ीरो, ठीक है। फिर फाइव इंटू टू तो यहाँ पे आएगा फाइव टू ज़ा टेन, टेन इंटू फोर यहाँ पे आ जाएगा फोर्टी, ठीक है। चलो इतना काम तो हमने कर दिया। अभी नेक्स्ट हमारा स्टेप क्या होगा बच्चों, ये सभी का टोटल करना। किसका किसका टोटल करना पड़ेगा, एक तो इसका टोटल करना होगा, इसका और इसका, ठीक है, क्योंकि हमें इसकी ज़रूरत पड़ेगी ये फॉर्मूले में। आ, देखो सारे यही सारे वैल्यूज है ना। चलो अब इसका टोटल करते हैं फटाक से, तो कितना आएगा, सौ सौ दो सौ, दो सौ और पच्चीस यानी कि दो सौ पचास, मतलब इसका टोटल आ गया दो सौ पचास। चलो जी इसका टोटल देखते हैं, सोलह सोलह बत्तीस, बत्तीस चार कितना होता है, छत्तीस, छत्तीस और ये चार चालीस, हाँ जी हाँ चालीस। इसका टोटल करो तो चालीस चालीस अस्सी और ये माइनस दस माइनस दस माइनस बीस, ठीक है, अस्सी माइनस बीस यहाँ पे आ जाएगा प्लस सिक्सटी, ठीक है। तो सारे वैल्यूज हमारे पास आ चुके हैं, ठीक है ना, राइट। अभी हमें क्या करना चाहिए, तो चलो एक काम करते हैं, आर पहले निकाल लेते हैं, उसके बाद हम लोग इसकी बात करेंगे, ठीक है। तो आर को कैलकुलेट करते हैं हम यहाँ पर, ध्यान से देखते जाइएगा। R which is equal to, formula मैंने क्या बताया था, summation of X Y upon, यहाँ पे रूट के अंदर क्या आता है, समेशन ऑफ एक्स का स्क्वायर, फिर रूट समेशन ऑफ वाई का स्क्वायर, ठीक। अब सारे वैल्यूज को यहाँ पे पुट कीजिए, तो summation of X into Y कितना आया है, sixty, so write down here sixty. फिर यहाँ पे क्या आएगा, summation of X square is two hundred and fifty, तो यहाँ पर हम लिख देंगे टू हंड्रेड एंड फिफ्टी। उसके बाद यहाँ पे देखो summation of Y square is forty, तो यहाँ पे हमने लिख दिया बच्चों फोर्टी, ठीक है। चलो इतना काम तो हमने कर दिया। अभी नेक्स्ट इसका कैलकुलेशन कैसे आ, मतलब कैसे किया जाए, तो इसके लिए आपको ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपको एग्जाम में कैलसी अलाउड रहता है, ठीक है। तो आपको बहुत ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना, सीधे सीधे एक काम करो, ऐसे लिखो, फिर रूट के अंदर इन दोनों को लिखो, अब इन दोनों का मल्टीप्लाई करो जल्दी से, क्या आएगा मल्टीप्लाई करने पे, ट्वेंटी फाइव फोर ज़ा क्या होता है, हंड्रेड, ठीक, यही होता है ना, और ये ज़ीरो ये ज़ीरो, मतलब यहाँ पे ये आ गया, कितना आया दस हज़ार, ठीक है। अब ये दस हज़ार का स्क्वायर रूट कितना होगा पता है आप लोगों को, तो दस हज़ार का स्क्वायर रूट कितना होगा, हम्म, एक मिनट हम चेक ही कर लेते हैं।
सौ हो जाएगा, ठीक है। तो इसका स्क्वायर रूट होगा बच्चों सौ, तो यहाँ पे हमने लिख दिया सौ। अभी क्या ज़ीरो ज़ीरो कैंसिल, यहाँ पे आया सिक्स अपॉन टेन, ठीक है। तो अगर मैं इसको डिवाइड करूँगी तो आंसर क्या आएगा, ज़ीरो पॉइंट सिक्स। ये हमें क्या मिला, तो आर का वैल्यू मिला, ठीक है बच्चों। आर का वैल्यू हमें क्या मिला, ज़ीरो पॉइंट सिक्स, ठीक है। अब हमें ये चेक करना है कि क्या ये कैपिटल आर का भी वैल्यू हमें यही मिलता है, तो चलो देख लेते हैं इसको भी। यहाँ पे इसका फॉर्मूला आप लोग जरा देख लीजिए क्या है, one minus six summation of D square upon N cube minus N. तो ये डी क्या है, एन तो हमें पता है, ये जो नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन है ना वो आपका एन हो जाएगा, जो कितना है पाँच है, ठीक है। एन तो हम जानते हैं N which is equal to five, लेकिन ये डी क्या है इसे समझना पड़ेगा। तो देखो बच्चों डी क्या होता है ना, जैसे अभी हम लोग क्या करेंगे, आर वन निकालेंगे यानी कि रैंक निकालेंगे, ठीक है, ये एक्स के ऑब्जर्वेशंस का और वाई के ऑब्जर्वेशंस का। फिर उसके बाद हम क्या करेंगे, ये जो डी है ना डी निकालेंगे। तो डी हमें कैसे मिलता है, ऐसे करके मिलता है, R one minus R two करके, ठीक है। और फिर लास्ट में हम डी स्क्वायर कर देंगे क्योंकि हमें तो डी स्क्वायर की जरूरत है ना। चलो देखते हैं, अच्छा रैंक कैसे निकाला जाता है, तो ध्यान से इसको समझ लीजिए। जैसे कि ये रहा आपका एक्स, ठीक है, तो हमें ना रैंक देना है। जैसे देखो आपके क्लास में आ, मतलब आपके क्लास में रैंक देते हैं ना, कौन फर्स्ट आया कौन सेकंड आया, ठीक है। जैसे जिसके देखो इस तरीके से किसी के 91% है, किसी के 92 है, किसी के 94 है, किसी के 90 है। तो हम लोगों को अगर रैंक देना है कि क्लास में रैंक कैसे है तो कैसे देंगे, देखो सबसे पहले जो आ, सबसे ज़्यादा वाला रहेगा उसको फर्स्ट रैंक देंगे ना। तो देखो 94 ये आ गया फर्स्ट, ठीक है, और 92 वाला सेकंड आया, ओके। फिर थर्ड कौन आएगा, तो ये 91 वाला थर्ड आ गया और ये आ गया लास्ट में, यानी कि इसका रैंक कितना है, फोर्थ रैंक है पूरे क्लास में, ठीक है। तो हमें इसी तरीके से यहाँ पे इसका रैंक देना है। तो देखो सबसे बड़ा इसमें नंबर कौन सा है बताना जरा, 32, तो इसको मिलेगा फर्स्ट रैंक, ठीक है। इसको मैं मिटाना चाहती हूँ, देखो इसको मिलेगा, ये जो 32 वाला है ना इसको मिलेगा बच्चों फर्स्ट रैंक, तो यहाँ पे लिखिएगा वन, ठीक है। फिर इससे थोड़ा कम कौन सा है, 27, तो इससे मिलेगा सेकंड रैंक। फिर इससे थोड़ा कम 22, यानी कि ये तीसरे नंबर पे है और हो गया ना, और ये चौथे नंबर पे है और ये लास्ट में ये आ गया पांचवें नंबर पर, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग रैंक देते हैं। चलो यहाँ पे मैं फॉर्मूला लिख देती हूँ, अभी ये रफ करना पड़ेगा ना, ठीक। तो जैसे हमने इसको रैंक दिया वैसे ही ये जो y है ना बच्चों, इससे भी हमें रैंक देना है, ठीक है।
चलो इसको भी दे देते हैं। तो सबसे बड़ा नंबर इसमें कौन सा है? 121 यानी कि ये आ जाएगा फ़र्स्ट। ठीक, फिर इससे थोड़ा छोटा कौन सा है? इससे थोड़ा छोटा ये रहा तो ये आ जाएगा सेकंड। फिर इससे छोटा 117 यानी कि ये आ गया थर्ड। और फोर्थ नंबर पे कौन आएगा? ये ये आ गया फोर्थ और ये आ गया फिफ्थ। सबसे लास्ट में 113 वाला, ठीक है? तो हमने ये रैंक दे दिया। अभी चलो डी निकालते हैं तो क्या करना होगा? R one minus R two पाँच में से पाँच गया तो ज़ीरो, चार में से दो गया तो दो, तीन में से तीन गया तो ज़ीरो, दो में से चार गया तो दो में से चार गया तो माइनस दो, वन में से वन गया तो ज़ीरो, ठीक है? अभी क्या करना है? तो डी का स्क्वायर करना है। चलो करते हैं ज़ीरो का स्क्वायर ज़ीरो, टू का स्क्वायर फोर, ज़ीरो का स्क्वायर ज़ीरो, टू का स्क्वायर फोर, ज़ीरो का स्क्वायर ज़ीरो। अब इसका टोटल करो, चार चार आठ, यानी कि समेशन ऑफ़ डी हमें डी स्क्वायर हमें कितना मिला? एट मिला, ठीक है? चलिए अभी हम लोग फटाफट से आर का कैलकुलेशन करते हैं, तो ध्यान से समझते जाइएगा। वन माइनस यहाँ पे लिखेंगे six into summation of D square कितना आया बच्चों? एट आया, ये लीजिए हमने एट लिख दिया, ठीक है? एन क्यूब कितना है? मतलब एन कितना है तो फाइव है ना, तो यहाँ पे हमें क्या करना होगा? फाइव का क्यूब कर देंगे, ठीक है? तो फाइव का क्यूब माइनस क्या आएगा? फाइव आएगा। चलो बताओ इसको अभी कैसे सॉल्व किया जाए, तो ज़्यादा चिंता ना करो, हम बता रहे हैं आपको। हम पहले तो इसका क्यूब कर दो, ठीक है? तो फाइव का क्यूब कितना होता है? देखो फाइव फाइव से ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी फाइव फाइव से क्या होता है बच्चों, जल्दी से सोचिएगा, वन ट्वेंटी फाइव होता है ना। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं, ये कहाँ जा रहा है देखो ऐसे, वन माइनस सिक्स एट से क्या होता है फोर्टी एट, और यहाँ पर आ, कितना आएगा one hundred and twenty five minus five, इसमें से इसको माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा एक सौ बीस। देखो ऐसे R which is equal to one minus forty eight upon में एक सौ बीस, ठीक है बच्चों। ये फोर्टी एट को ऐसे ही रहने दो, सिक्स इंटू एट ऐसे रहेगा तो सॉल्व करने में आसानी होगी, सिक्स इंटू एट, ठीक है। चलो अब इसको कैंसिल करते हैं, तो सिक्स से पहले तो कैंसिल करते हैं, तो देखो सिक्स वन से सिक्स, सिक्स टू से क्या होता है ट्वेल्व, यहाँ पर आ गया ट्वेंटी, ठीक है। अब फिर इसको किससे कैंसिल किया जाए तो फोर से करते हैं ना, फोर टू सा एट, फोर फाइव सा ट्वेंटी, यानी कि यहाँ पे क्या आया one minus two upon five. अब इसको सॉल्व कर दीजिए क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करके, तो देखिए फाइव वन सा फाइव माइनस टू अपॉन में आ जाएगा फाइव, पाँच में से दो गया तो कितना आएगा तीन आएगा, है ना। तो यहाँ पे देखो R which is equal to क्या आ गया थ्री अपॉन फाइव। अब इसको सॉल्व कर दीजिए तो जीरो मतलब पॉइंट लगाएँगे और जीरो बढ़ाएँगे तो फाइव सिक्स क्या हो जाएगा थर्टी, यानी देखो बच्चों आर का वैल्यू हमें क्या मिला जीरो पॉइंट सिक्स मिला, है ना। देखो स्मॉल are यानी कि Karl Pearson coefficient of correlation भी हमें जीरो पॉइंट सिक्स मिला था, और Spearman Spearman's rank correlation यानी कि कैपिटल आर भी हमें क्या मिला जीरो पॉइंट सिक्स ही मिला, ठीक है। तो ये कब पॉसिबल हो पाएगा, जब इस तरीके से अगर आपको क्वेश्चन दिया रहा तब जाके ये पॉसिबल होगा कि दोनों का आंसर सेम हो, नहीं तो फिर सेम नहीं होने वाला, ठीक है। अगर ये अलग अलग रहते हैं यानी कि इनके बीच का डिफरेंस जो है अगर वो कांस्टेंट नहीं रहता तो फिर इनका आंसर सेम नहीं होगा, ठीक है बच्चों।
तो ये था दोनों के बीच का रिलेशन, बस आपको इतना ही समझना था। अभी हमें क्या करना है, जो हमारा मेन टॉपिक है, अभी तो हम क्या कर रहे थे, इन दोनों के बीच का रिलेशन समझ रहे थे, ठीक है। अभी ये हमारा नेक्स्ट टॉपिक है, कौन सा, spearman's rank correlation, जिसे हमें पूरा अच्छे से स्टडी करना है। तो इसमें हम लोग दो टाइप के रैंक के बारे में जानेंगे। जैसे यहाँ पर हमने देखा ना कि यहाँ पे तो एक ही बार था ना, मतलब कोई भी नंबर था वो एक ही बार था, ठीक है। लेकिन अगर दो दो बार कोई नंबर आ गया तो फिर आप क्या करोगे, तो वो भी मैं आपको धीरे धीरे सिखाऊँगी। कुल मिलाकर के आप इतना समझिए कि इसमें हमें दो टाइप के क्वेश्चंस देखने हैं, एक तो रिपीटेड वाला, दूसरा नॉन रिपीटेड वाला, ठीक है बच्चों। तो चलिए, अगर आप लोग इसको लिखना चाहते हैं तो लिख लीजिए, फिर उसके बाद हम लोग ये आ, मतलब इसके क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं, ठीक है। चलो देख लो। चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चंस को हम लोग देखते हैं। तो यहाँ पर कौन से टाइप के हम लोग क्वेश्चंस देखेंगे, नॉन रिपीटेड वाले, यानी जो हमारे ऑब्जर्वेशंस है ना वो कैसे रहेंगे, नॉन रिपीटेड, यानी वो रिपीट नहीं होते रहेंगे। दो टाइप के हमें क्वेश्चन देखना है, एक तो रिपीटेड वाले, दूसरे नॉन रिपीटेड वाले, ठीक है। तो इस वीडियो में हम लोग ये नॉन रिपीटेड वाले क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, उसके बाद से एक और वीडियो आएगा जिसमें हम लोग रिपीटेड वाले करेंगे, ठीक है। फिर उसके बाद आपका ये जो टॉपिक है वो हो जाएगा खत्म, ठीक है। दोनों ही बहुत ही सिंपल है, बस आप लोग ध्यान से देखो। यहाँ पे देखो किस तरीके से आपको क्वेश्चन दिया रहेगा, तो ऐसे compute Spearman's rank correlation coefficient from the following data, यानी कि हमें यहाँ पे क्या कैलकुलेट करना है, तो कैपिटल आर कैलकुलेट करना है, ठीक है। और ये जो सवाल आप देख रहे हैं ना, ये देखो आपके एग्जाम में आया हुआ है, कभी आया था, 2016 में आया था, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चलो देखते हैं तो कैसे होगा। पहले तो फॉर्मूला लिख लीजिए। फॉर्मूला मैंने आप लोग को क्या बताया था, वन माइनस समेशन, देखो पहले तो सिक्स आता है, फिर समेशन डी का स्क्वायर, नीचे क्या आता है N cube minus N, okay. तो हमें किसकी ज़रूरत पड़ेगी बच्चों, इसकी ज़रूरत पड़ेगी। तो ये हमें कैसे मिलेगा, हम जानते हैं R one minus R two, है ना। तो इसके लिए तो पहले आपको ये एक्स और वाई लिखना पड़ेगा। एक्स में देखो और ये जो सारे नंबर्स दिए गए उन्हें फटाफट से लिख लो, अट्ठारह, बीस, चौंतीस, बावन और ये रहा बारह, ठीक है। फिर ये लिख लो thirty nine, twenty three, thirty five, eighteen and forty six, ठीक है। फिर नेक्स्ट कॉलम हम किसके लिए बनाएंगे बच्चों, yes very good, R one और आर टू के लिए, है ना। तो आर वन के लिए हमें क्या करना होगा, यहाँ पे हमें जो ये सारे ऑब्जर्वेशन है इनको रैंक देना होगा। तो देखो सबसे बड़ा इसमें कौन सा है, फिफ्टी टू, यानी कि इसको मिलेगा रैंक वन। उससे छोटा क्या है, फिफ्टी टू से छोटा क्या है, थर्टी फोर है ना, तो ये हो जाएगा रैंक टू। इससे छोटा क्या है, देखिए जल्दी से, तो बीस है, ये हो जाएगा थ्री। इससे छोटा ये फोर और सबसे छोटा ये, यानी कि फाइव, ठीक।
नेक्स्ट वन देख लो are to, ये हमें कैसे मिलेगा? अभी आप आ, मतलब वाई के ऑब्जर्वेशंस को रैंक दे दो, सबसे बड़ा नंबर कौन सा है यहाँ पर? This is the biggest number, so write down here first, यानी कि पहला। ठीक, इससे छोटा कौन सा नंबर है? इससे छोटे की अगर मैं बात करूँ तो ये है, तो ये आ जाएगा दूसरे नंबर पे। इससे थोड़ा छोटा ये रहा तीसरे नंबर पे, इससे थोड़ा छोटा ये रहा चौथे नंबर पे, और इससे छोटा ये रहा पांचवें नंबर पे। ठीक है, नेक्स्ट अभी हम लोग डी निकालेंगे, तो डी हमें कैसे मिलता है बताया था ना आपको, R one minus R two. जी हाँ, तो चलो माइनस करते जाते हैं। चार में से दो गया तो दो, तीन में से चार गया तो माइनस एक, दो में से तीन गया तो माइनस एक, एक में से पाँच गया तो माइनस चार, और पाँच में से एक गया तो प्लस चार। ठीक, अभी क्या, अभी इसका स्क्वायर करो, डी का स्क्वायर। चलो टू का स्क्वायर करेंगे फोर, बहुत ही सिंपल है, सच्ची बता रही हूँ। जो हमने ये ये वाला किया था ना, इससे तो ये सिंपल ही है, बस आपको फॉर्मूला लर्न करना है। देखो हमें ज़्यादा कॉलम्स भी नहीं बनाने है ना, और कैलकुलेशन कितना सिंपल है, इतने छोटे छोटे नंबर्स का कौन नहीं स्क्वायर कर लेगा, है ना। चलो देखते हैं, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन और ये हो गया फोर का स्क्वायर सिक्सटीन। ठीक है, अभी टोटल करना होगा इसका, है ना। देखो हमें समेशन ऑफ डी स्क्वायर चाहिए, तो चलिए इसका टोटल कर देते हैं। हर किसी का टोटल हमें ज़रूरत नहीं है, बस हमें किसके टोटल की ज़रूरत है, ओनली डी स्क्वायर के टोटल की। लेकिन फिर भी ऐसे करके हम लाइन खींचेंगे एक, ठीक। ये देखो लाइन कैसे ऐसे ऐसे, चलो आप स्केल से खींच लेना, है ना। तो सोलह सोलह बत्तीस, बत्तीस एक तैंतीस, चौंतीस, चौंतीस चार कितना हो जाएगा थर्टी एट, यानी कि समेशन ऑफ डी स्क्वायर क्या आ गया थर्टी एट। ठीक है बच्चों, तो देखो यहाँ पे हम लिखते हैं कि हियर, यहाँ पर हमें क्या पता चला कि summation of D square is thirty eight and N which is equal to कितना है बच्चों, ऑब्जर्वेशंस कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच, पाँच ही है ना, तो यहाँ पे लिख देंगे पाँच। ठीक है, एक दो तीन चार पाँच। अभी आ, सारे वैल्यूज को इसके अंदर पुट करते हैं, तो one minus six into summation of D square is thirty eight, N cube, तो एन कितना है फाइव, यहाँ पे आ जाएगा फाइव का क्यूब माइनस फाइव। नेक्स्ट देखो one minus six into thirty eight, देखो फाइव का क्यूब करेंगे तो one twenty five minus minus five. ठीक है, तो जब हम इसको माइनस करेंगे तो आंसर क्या आएगा एक सौ बीस। ठीक, अब इसको कैंसिल करो, सिक्स वन सा सिक्स टू सा, यहाँ पे आ गया ट्वेंटी। ठीक है, और टू से इसको रुको एक मिनट, ऐसे करके आया है one minus thirty eight upon में आया है ट्वेंटी। ठीक है, अभी चलिए इसको हम लोग ना टू से कैंसिल करते हैं या फिर किसी और से कैंसिल हो पाएगा क्या, टू से ही करते हैं। तो देखो यहाँ पे हो जाएगा टू टेन से ट्वेंटी, यहाँ पे क्या होगा टू वन से टू और टू नाइन से एटीन, यानी कि नाइनटीन आ गया। ठीक है, ये आया देखो।
क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर देते हैं तो टेन वन ज़ा टेन माइनस नाइनटीन अपॉन में टेन, तो टेन माइनस नाइनटीन करेंगे तो कितना आएगा, माइनस नाइन आएगा, ठीक। और यहाँ पे ये, अब इसको सिंप्लीफाई करेंगे, देखो एक जीरो है ना, यानी कि पीछे से एक नंबर के बाद पॉइंट लगा देंगे, मतलब zero point nine is the right answer, यानी कि spearman's rank correlation, यानी कि आर हमें क्या मिला तो जीरो पॉइंट नाइन, यहाँ पे लिख देते हैं, therefore R which is equal to minus zero point nine, ठीक है। देखा कितना आसान था। चलिए इसे आप लिख लीजिए। फिर आपको एक और टाइप के मैं क्वेश्चन करवाती हूँ, एक और टाइप मतलब बहुत ज़्यादा वो डिफरेंट नहीं है। आ, देखो उसमें क्या होता है ना, जैसे कि यहाँ पर क्या था, ये सारे ऑब्जर्वेशंस दिए गए थे और हमने यहाँ पे रैंक खुद से लिखा, ठीक है। कभी-कभी ऐसा भी हो सकता है कि आपके जो क्वेश्चंस है ना उसमें डायरेक्टली रैंक दिया हो, यानी आपको आर वन और are to दिया रहेगा, ठीक है, बस आपको डी स्क्वायर कैलकुलेट करना है, फॉर्मूले में वैल्यू पुट करना है, फिर आपको आंसर मिल जाएगा, ठीक है। तो वो टाइप का क्वेश्चन भी हम लोग सॉल्व कर लेते हैं, पहले आप इसको देख लो फिर देखते हैं। यहाँ पर देखो बच्चों, ये है आपका सेकंड क्वेश्चन। तो देखो इसमें क्या दिया है कि calculate the rank correlation coefficient, यानी कि आर हमें कैलकुलेट करना है, ठीक है, from the following data relating to the ranks of ten students in English and mathematics. यानी कि देखो यहाँ पर जो इन्फॉर्मेशन दी गई है वो क्या दिया है बच्चों, रैंक दिया गया है। देखो लिखा है रैंक इन इंग्लिश, यानी इंग्लिश के रैंक यहाँ पे दिए गए हैं और फिर ये मैथमेटिक्स के रैंक दिए गए हैं, ठीक है। तो चलो देखते हैं। और दस स्टूडेंट का है, जैसे कि ये रहेगा आपका पहला स्टूडेंट, ये रहेगा दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, ये हो गया एट्थ वन, आठवां, और ये हो गया बच्चों नौवां, और ये लास्ट में टेन। यानी कि टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने हैं बच्चों, तो टेन स्टूडेंट्स हैं, जहाँ पर आ, क्या दिया गया है, इनका रैंक दिया गया है, इंग्लिश का रैंक दिया है और मैथमेटिक्स का रैंक दिया है, ठीक है। यहाँ पे मैं ये भी लिख देती हूँ नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, या फिर ऐसे रुको स्टूडेंट नंबर, मतलब स्टूडेंट का नंबर क्या है, स्टूडेंट नंबर, यानी कि जो पहला वाला स्टूडेंट है उसको मैथमेटिक्स में थर्ड रैंक मिला और इंग्लिश में फर्स्ट रैंक मिला, ठीक है। फिर जो सेकंड वाला स्टूडेंट है उसको मैथमेटिक्स में कितना रैंक मिला, तो फर्स्ट, और इंग्लिश में थर्ड, ठीक है। इस तरीके से ये इन्फॉर्मेशन दी गई है। अभी आप इस टाइप के क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करेंगे, बहुत सिंपल है। आपको डायरेक्टली यहाँ पे रैंक दिया गया है, ये हो जाएगा आपका आर वन, ये हो जाएगा आपका are to, ठीक है। फिर उसके बाद आप कैसे करते थे वैसे कर लीजिएगा। तो चलिए लिखते हैं। तो यहाँ पे पहले हम लोग क्या लिखेंगे, ऐसे लिखते हैं रैंक इन इंग्लिश, और स्टूडेंट का नंबर भी यहाँ पे लिख लो, चलो लिख लेते हैं स्टूडेंट नंबर, ठीक है। तो कितने स्टूडेंट हैं, दस ना, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, और ये हो गए दस, ठीक है। काफ़ी पास पास लिख दिया क्या, चलो कोई बात नहीं, अपने हिसाब से दूर कर लेंगे। फिर ये हो जाएगा रैंक इन इंग्लिश, यानी कि आर वन, ये क्या हो जाएगा रैंक इन mathematics, यानी कि आर टू, ठीक है। ये क्या होगा, तो ये आपका डी हो जाएगा, है ना, यानी कि R one minus R two. फिर नेक्स्ट कॉलम हम किसके लिए बनाएंगे, तो डी स्क्वायर के लिए बना देंगे। ये हमारा अगला कॉलम होगा फॉर डी स्क्वायर, ठीक है। चलो अभी देख लेते हैं। तो रैंक हम लिखते जाते हैं। तो देखो बच्चों यहाँ पर इंग्लिश वाले में क्या है, वन थ्री सेवन फाइव, तो ये हो जाएगा वन, फिर ये हो जाएगा थ्री, इसको थोड़ा अच्छे से अरेंज करके लिखते जाएंगे, ठीक है। फिर क्या है, थ्री के बाद सेवन, तो यहाँ पे लिखते हैं सेवन, ये हो जाएगा आपका तीसरा स्टूडेंट। फिर जो फोर्थ स्टूडेंट है ना, उसको कौन सा रैंक आया, तो फिफ्थ रैंक आया, ठीक है। और फिफ्थ वाले स्टूडेंट को कौन सा रैंक मिला, तो फोर, ठीक है, इसके सामने फोर लिखेंगे। फिर सिक्स टू टेन, तो यहाँ पर लिख दीजिएगा सिक्स, यानी सिक्स्थ वाले स्टूडेंट को सिक्स रैंक मिला। सेवन्थ वाले को क्या था, सेकेंड रैंक मिला इंग्लिश में। फिर जो एट्थ वाला स्टूडेंट था ना, इसको रैंक मिला टेंथ, ठीक है। और नाइन्थ वाले को मिला नाइन्थ, है ना, नाइन रैंक मिला। ये जो नाइन्थ वाला स्टूडेंट था उसको वो नौवें नंबर पे आया, और जो लास्ट वाला स्टूडेंट था वो कौन से नंबर पे आया, तो वो आया आठवें नंबर पे। किसमें, इंग्लिश में, ठीक है। ये सब इंग्लिश के रैंक है। नेक्स्ट देखो मैथमेटिक्स के रैंक हम लोग लिख लेते हैं। तो देखो क्या है, three one four five, three one four, सीधे सीधे लिखते जाइए, ठीक है। Three one four five six nine seven, ये कहाँ गया, एक दो तीन चार, ठीक है, हाँ। फिर फाइव के बाद सिक्स नाइन सेवन, एक मिनट, एट टेन टू, ठीक, समझे ना कैसे किया हमने, ये हमने रैंक लिखा है। अभी हम क्या करने वाले हैं, तो R one minus R two, तो देखो वन माइनस थ्री करेंगे तो कितना आएगा बच्चों, माइनस टू आएगा। थ्री माइनस वन करने पे प्लस टू आ जाएगा। सेवन माइनस फोर किया तो थ्री, पाँच में से पाँच तो ज़ीरो, चार में से छः गया तो माइनस दो, ठीक है, छः में से नौ गया तो माइनस तीन, दो में से सात गया तो माइनस पाँच, फिर दस में से आठ गया तो प्लस दो, नौ में से दस गया तो माइनस एक, और आठ में से दो गया तो छः, ठीक है। अभी तो डी का हमें स्क्वायर करके यहाँ पर लिखना है। चलिए फिर लिखना चालू कर देते हैं। देखो टू का स्क्वायर करने पे प्लस फोर, इसका भी प्लस फोर आ जाएगा। थ्री का स्क्वायर नाइन, जीरो का स्क्वायर जीरो, टू का स्क्वायर फिर से आ गया फोर, थ्री का आ गया नाइन, फाइव का आ गया ट्वेंटी फाइव, टू का फोर, वन का वन और सिक्स का थर्टी सिक्स, ठीक है। तो ये हो गया बच्चों आपका डी स्क्वायर, है ना। अभी हमें क्या करना होगा, तो डी स्क्वायर का टोटल करना होगा और फॉर्मूले में ये सारे वैल्यूज को पुट करेंगे, फिर हमें हमारा आंसर मिल जाएगा, है ना। तो चलिए जी इसका टोटल कर देते हैं। तो डायरेक्टली प्लस किया जाए, क्या बोलते हो? देखो कैसे होगा, डायरेक्टली आपको बताती हूँ।
छत्तीस काफ़ी बड़ा हो जाएगा ना, रहने दो, ऐसे ही करते हैं। चार चार आठ, आठ चार बारह, बारह चार सोलह, ठीक है। ये चार चार को हमने एक साथ ले लिया, बराबर। फिर नौ नौ अट्ठारह, नौ नौ को एक साथ ले लिया, फिर बचता क्या है, चार चार नौ नौ गायब। अब ये ट्वेंटी फाइव बचा हुआ है, फिर ये थर्टी सिक्स और लास्ट में वन। चलो देखते हैं, तो छः पाँच ग्यारह, ग्यारह और एक बारह, बारह आठ कितना होता है बीस, बीस से छब्बीस, दो आ गया, दो तीन चार सात, सात दो नौ, यानी कि नाइन्टी सिक्स, ठीक है। देखो बच्चों डी स्क्वायर का जो टोटल है वो हमें कितना मिला, नाइन्टी सिक्स, यहाँ पे लिख देते हैं नाइन्टी सिक्स। ये क्या है इसका टोटल, रुको एक काम करो ऐसे करके लिख दो, यहाँ पे बस नाइन्टी सिक्स लिख दो, ठीक है। और बाद में उधर तो आप बताने ही वाले हैं, और हमें किसी का टोटल करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। यहाँ पे देख लो, यहाँ पे आपका एन जो है ना वो कितना हो जाएगा, टेन हो जाएगा, ठीक। तो चलिए अभी यहाँ पे लिखते हैं कि हियर एक लाइन में ऐसे खींच देती हूँ, एन का value is ten and summation of D square is ninety six, ठीक है। क्या करना है अभी हम लोगों को, तो यहाँ पर आपको फॉर्मूला लिखना होगा, कौन सा, आर का फॉर्मूला है ना, जब वो निकालना है तो उसी का फॉर्मूला लिखोगे ना। देखो फॉर्मूला बार बार लिखोगे ना बच्चों आपको याद होगा। देखो R which is equal to क्या होता है, वन लिखने का फिर माइनस करने का, उसके बाद इधर सिक्स लिख दो, फिर इधर समेशन, फिर करो डी का स्क्वायर, नीचे क्या आता है तो एन का क्यूब माइनस एन, बस इतना सा ही तो काम है। अभी वैल्यूज पुट करो, one minus six, D square कितना है नाइन्टी सिक्स, एन का क्यूब, एन कितना है टेन, टेन का क्यूब माइनस टेन। अभी इसके बाद क्या किया जाए, तो देखिए यहाँ पे मैंने लिखा वन माइनस फिर सिक्स इंटू नाइन्टी सिक्स, ये जो है ना इसका स्क्वायर अगर हम करेंगे तो कितना आएगा, एक हज़ार आ जाएगा, माइनस टेन। अभी आगे देखना one minus six into ninety six, और ये जो है ना वन थाउजेंड में से अगर मैं ये टेन को माइनस करूँ तो कितना आएगा, नौ सौ नब्बे, ठीक है। चलो अब इसको सिक्स से हम लोग कैंसिल कर देते हैं, तो कितने बार में जाएगा बच्चों सोचिए। तो देखिए सिक्स वन ज़ा सिक्स, इसमें थ्री बचेगा, आता है ना आप लोगों को, यहाँ पे हो जाएगा थर्टी नाइन, फिर सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स और इसमें से तीन बचेगा, सिक्स फाइव ज़ा थर्टी। देखो अगर आपको ऐसे समझ में नहीं आता तो आपके पास कैलसी रहेगी, फटाफट से कैलकुलेशन कर लेना, ठीक है, समझे ना, फटाफट से कैलकुलेशन कर लीजिएगा अगर आपको ऐसे सब नहीं करना। चलो अभी इधर बचता क्या है नाइन्टी सिक्स, यहाँ पे है वन सिक्सटी फाइव। चलो अभी डायरेक्टली ना ये जो नाइन्टी सिक्स है ना इसको हम लोग डिवाइड कर देते हैं वन सिक्सटी फाइव से, ठीक है। तो अभी इसके लिए आप लोग कैलसी की मदद ले सकते हो, जो सिंपल कैलकुलेशन है ना उसको फटाक से कर लेने का, और बाकी बड़े वाले के लिए कैलसी का यूज़ कर लिया करो। तो कितना आया zero point five eight one eight.
Zero point five eight one eight, ठीक है। माइनस कर दो अभी वन में से, तो माइनस वन, आंसर आ गया आपका zero point four one eight one, ठीक। तो ये है बच्चों आपका फाइनल आंसर, देख सकते हो zero point four one eight one. ये क्या है? तो रैंक कोरिलेशन कोएफिशिएंट, ठीक है ना, समझ गए अच्छे से। तो आप लोग इसको लिख लीजिए। फिर उसके बाद एक और क्वेश्चन है जो मैं आप लोगों को होमवर्क देने वाली हूँ, जिन्हें आपको खुद से सॉल्व करना है, ठीक है। बताऊंगी कैसे होगा, चिंता ना करो, पहले आप इसको लिखो फिर हम आगे चलते हैं। यहाँ पर देखिएगा बच्चों, ये है आपका होमवर्क क्वेश्चन जिसे आपको खुद से सॉल्व करना है, ठीक है। क्या कैलकुलेट करना है? तो रैंक कोरिलेशन, ओके। देखो ये एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, आप लोग जरूर इसको सॉल्व कीजिएगा और जो आंसर है ना वो आप मुझे कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। तो इस वीडियो में बस इतना ही, ओके। हमने क्या सीखा, रैंक कोरिलेशन कैसे फाइंड किया जाता है जब आपके ये जो ऑब्जर्वेशंस यानी कि जो नंबर्स दिए गए हैं वो रिपीट ना होते हो तब, ठीक है। और अगर ये रिपीट होते हैं तब हमें क्या करना चाहिए, कैसे करना चाहिए, वो मैं आपको बताऊंगी नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। तो आप लोग अगला वीडियो जरूर देखिएगा, बिल्कुल भी कुछ भी स्किप मत करो, लाइन से सारे वीडियोस को देखो, तभी आपके सारे कंसेप्ट्स अच्छे से क्लियर होंगे, ठीक है ना। तो ज़रूर आप अगला वीडियो देखिएगा, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगी, ठीक है बच्चों। तो चलो चलते हैं, मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, ओके। चलो गुड बाय एवरीवन।